Hello friends, Monu tutorial academy में आपका स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है hookworm है, तो हम hookworm को बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ने वाले हैं, तो ये आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। सो बेसिकली hookworm है क्या फ्रेंड्स, जो human hookworm है इसको हम Ancylostoma duodenale and necator americanus भी कहते हैं। सो एडल्ट वॉर्म्स जो होते हैं resides a small intestine mostly in jejunum. So basically जो हमारा एडल्ट वॉर्म होगा, hookworm जो है, जो एडल्ट होगा, तो ये कहाँ कहाँ पाए जाएंगे आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में। बेसिकली कहाँ पे होगा, ज्यूजुनम में होगा एंड समटाइम्स इन ड्यूडेनम में भी हो सकता है। So rarely in ileum, ileum में रेयरली पाया जाता है। Ancylostoma duodenale भी कहते हैं इसको। सो, इसकी morphology क्या है फ्रेंड्स, hookworm जो है हमारा, इसकी morphology क्या है। एडल्ट वॉर्म की बात करें तो adult worm they are small pinkish and fusiform in shape. So basically fusiform in shape होता है ये, और इसकी जो कलर होती है वो पिंकिश होती है। The anterior end of the curve dorsally. So basically क्या है, जो इसका एंटीरियर कर्व होगा वो डॉर्सली कर्व कर्व्ड होगा and hence the name of hookworm, इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, hookworm कहते हैं। This curve it is the same direction as the general body curvature. The oral cavity of the provided with three hook like teeth and the ventral surface and the two knob like teeth on dorsal surface. So basically इसका जो dorsal surface है, मैं इसका डायग्राम आपको दिखाऊंगी। So इसका dorsal surface है, इसके थ्री teeth होते हैं, ठीक है, नॉब की तरह इसकी टीथ होती हैं। And the differences between male and female. So male और फीमेल दो hookworm होती हैं। So Ancylostoma duodenale are given earning of the position of the uh, genital opening of male and female worms, they are assume a Y-shaped figure during copulation. So during copulation के uh, पहले क्या होता है, उनकी जो शेप होती है वो वाई शेप होती है। सो बेसिकली सो जो बेसिकली क्या है, इसके अंदर जो कॉपुलेशन बर्सा होता है, copulation bursa is present in the male worm. ये क्या किसके अंदर प्रेजेंट होता है, मेल वॉर्म के अंदर प्रेजेंट होता है। Attachment with the female during copulation. During copulation पहले जो उनकी अटैचमेंट होती है दैट इज वाई शेप्ड होती है and this consist of three lobes. ये थ्री लोब्स कंटेन करते हैं। These lobes are supported by thirteen chitinous rays. Chitinous thirteen chitinous rays contain करती है and then five lateral lobes, three dorsal lobes यहाँ पे प्रेजेंट होती हैं। सो, अगर हम एग की बात करें, ठीक है, एडल्ट वॉर्म के एग की बात करें तो egg are oval measuring sixty micrometer in length होती है, ठीक है। सो एग की जो लेंथ होगी वो सिक्सटीन माइक्रोमीटर होगी एंड फोर्टी माइक्रोमीटर क्या होता है, वाइड होता है, ठीक है। They are colourless not bile stained, ठीक है, ये कलरलेस होता है, जो एग होगा इसका कलरलेस होगा और बाइल स्टेन नहीं होगा। And are surrounded by a thin transparent hyaline shell. इसके जो अराउंड होता है थिन ट्रांसपेरेंट हाइलिन सेल्स होती हैं। They are passes A segmented ovum with usually four blastomeres. So basically क्या है, इसमें फोर ब्लास्टोमर्स होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। मैं आपको साइकिल दिखाऊंगी, आप देख सकते हैं इस डायग्राम में। फ्रेंड्स ये एग है, यहाँ पर देखा होगा आपने, ये एग बना हुआ है। यहाँ पर क्या है, फोर ब्लास्टोमर्स प्रेजेंट है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक थिन लेयर बनी हुई है इसके सराउंड में, ठीक है। ये ट्रांसपेरेंट हाइलिन शेल है। यहाँ पर ये ब्लास्टोमर्स दिख रहे हैं आपको। ये जो है एग में डेवलप होते हैं इन सोइल के अंदर, ठीक है, मिट्टी के अंदर। एंड then ये थोड़े लार्ज होते हैं। एंड then क्या होता है, रैप्डिडिटी लार्वा हैचेस हो जाएंगे। रैप्डिडिटी लार्वा इसको जो आउटर का एरिया होगा वो हैच कर जाएगा, यहाँ पर ये ब्रेक कर देगा। एंड then इसमें से निकल के ये रैप्डिडिटी लार्वा जो है ये बाहर निकल गया एंड फ्लैरी फ्लैरीफॉर्म लार्वा बन जाता है, ठीक है। इन्फेक्शियस स्टेज होती है इसकी फ्लैरीफॉर्म लार्वा की, ठीक है। एंड then पहले ये एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में था एंड then ये एंटर करेगा मैन के अंदर, किसके थ्रू, वेजिटेबल के थ्रू, वाटर के थ्रू, किसी भी कंटामिनेशन चीज़ जो आप इनहेल कर रहे हैं उसके थ्रू आपकी बॉडी में एंटर करेगा। एंड पेनिट्रेट, स्किन को पेनिट्रेट करता है एंड सर्कुलेशन में आता है ये हमारे ये हमारे जब सर्कुलेशन में आएगा तो हमारे ट्रैवल करते हुए लंग्स तक जाएगा एंड then trachea pharynx तक जाएगा, वहाँ पर स्वेलिंग करेगा। एंड then ये क्या होगा, जो इसकी शेप होगी वो बड़ी हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों यहाँ पर प्रेजेंट है, hookworm प्रेजेंट है यहाँ पे। जो मेल है बेसिकली क्या है आप देख सकते हैं यहाँ पे, और जो फीमेल है वो थोड़ी लॉन्ग है, जो मेल है वो शॉर्ट है, ठीक है। जो मेल वॉर्म होता है वो शॉर्ट होता है, फीमेल वॉर्म थोड़ी लॉन्ग होती है। सो फ्रेंड्स अभी मैंने लाइफ साइकिल बताई है आपको hookworm की। एंड then अब हमें क्या करना है, लैब में डायग्नोज करना है hookworm को। तो जब हम hookworm को लैब में डायग्नोज करते हैं सबसे पहले माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन किया जाता है। स्पेसिमन कलेक्ट करेंगे, fresh sample, stool sample collect करेंगे। बेसिकली क्या हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में, ड्यूडेनम में और ड्यूडेनम में प्रेजेंट होता है और स्मॉल अमाउंट इन इलियम में प्रेजेंट होता है। सो हम इसका स्टूल सैंपल लेते हैं। रिक्वायरमेंट्स क्या क्या होती है इसमें, ग्लास स्लाइड चाहिए आपको, कवर स्लिप चाहिए एंड ल्यूगल आयोडीन सॉल्यूशन चाहिए एंड माइक्रोस्कोप एंड लूप चाहिए, ठीक है। इसका प्रोसीजर क्या है फ्रेंड्स, आप जब लैब में टेस्टिंग करते हैं इसका प्रोसीजर भी आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या क्या करना है। सो प्रोसीजर की बात करें, take a clean glass slide, आप क्लीन ग्लास स्लाइड लेंगे। On the glass slide take stool sample with the help of a loupe और ड्रॉपर के थ्रू आप क्या करेंगे, उस पर जो हमारे पास स्लाइड है, ग्लास स्लाइड है, उसके ऊपर स्टूल का सैंपल लेंगे एंड कवर स्लिप अप्लाई करेंगे। आपको कवर जब अप्लाई करना है तो उस पर बबल्स ड्रॉप नहीं आनी चाहिए, वरना माइक्रोस्कोप में आपको क्लियर नहीं दिखेगा। Then add Lugol Lugol's iodine solution डालेंगे outside the cover slip and observe करेंगे पहले टेन एक्स पे and then forty x microscope पे उसको ऑब्जर्व करेंगे। जब आप माइक्रोस्कोप में उसे ऑब्जर्व करते हैं तो आपको कुछ इस तरह के डायग्राम्स दिखेंगे जिस पे आपको male and female and egg भी दिख सकता है, ठीक है। सो Ancylostoma duodenale जो होता है, एग hookworm का ये है Ancylostoma duodenale, अगर मेल है तो वो शॉर्ट दिखेगा, फीमेल है तो वो लॉन्ग दिखेगा। अगर कॉपुलेशन टाइम पे आपको दिख रहा है तो वो वाई शेप का दिखेगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स आज का जो हमारा hookworm है वो यहीं पे फिनिश होता है। बेसिकली इसका लाइफ साइकिल हमने पढ़ा, lab diagnosis पढ़ लिया, इसके बारे में पढ़ लिया।
सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, न्यू वीडियो की अपडेशन आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.